In the following carbocation H या C H three hydrogen या methyl that is most likely to migrate to the positively charged carbon is. ये पॉजिटिवली चार्ज कार्बन है, अगर आपको नहीं दिख रहा है बेसिकली ये प्लस चार्ज है, ये carbocation बनना है बेसिकली। नाउ ये कह रहे हैं कि मुझको सपोज इसको स्टेबल को बनाना है carbocation पे, तो वो आप मुझे बताइए कि या तो पूरा मिथाइल ग्रुप ट्रांसफर हो रहा है, मिथाइल शिफ्ट होता है ना, या हाई-, जो हाइड्राइड शिफ्ट होता है, तो आपको कुल मिला के इसमें मोस्ट बेसिक carbocation बनाए, राइट, उस मोस्ट स्टेबल carbocation बनाते हुए जो भी शिफ्ट होगा वही आपका आंसर हो जाएगा, राइट गाइस। Now suppose मैं C2 का ये H transfer करता हूं ये, राइट, तो क्या बनेगा, CH3 इधर हो जाएगा C, इस C के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, देन OH, इधर C H तो इधर आ ही गया, ऑब्वियसली ये नेगेटिव न्यूट्रल हो गया, CH, CH3 and CH3 positive charge है। जब भी गाइस लोन पेयर के बराबर वाले कार्बन पर carbocation है या कार्ब, राइट, पॉजिटिव चार्ज है, लोन पेयर के कोई भी लोन पेयर है उसके बराबर वाले कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है, वो हमेशा स्टेबलाइज हो जाता है। वो स्टेबलाइज क्यों होता है, ये आप पहली बात तो याद रखें, स्टेबलाइज हो जाता है। वो स्टेबलाइज होता क्यों है, due to the resonance. Resonance stabilization की वजह से। अब देखिए ये क्या होगा, डोनेट कर देगा तो सी एच थ्री सी यहाँ पे ओ एच आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज ऑब्वियसली डोनेट कर देंगे, बाकी का जो भी ये स्ट्रक्चर है पूरा यहाँ बन जाएगा। तो ये इसकी वजह से क्या है, नंबर रेजोनेंस स्ट्रक्चर है बेसिकली, लेस स्टेबल है या अन-, कितना है उससे मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ रहा अभी। मुझे ये पता है कि इस केस में इसका कुछ कैनोनिकल स्ट्रक्चर बन रहा है, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड हो रहा है। समझ में आ रहा है ना आपको गाइस मैं क्या कह रहा हूँ। दूसरा, अगर इस केस में मैं सपोज इसके बजाय अब इसको शिफ्ट करता हूं तो अब क्या होगा, इस केस में ये सब तो वैसे रह जाएंगे अब, राइट, क्योंकि अभी ये नहीं है, यहाँ पे H आ जाएगा। अब इस कार्बन पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। अगर अब इस पॉइंट को देखें आप, ये ऑब्वियसली सेकेंडरी carbocation था, इस केस में अब देखिएगा ये अभी भी सेकेंडरी carbocation हो गया, लेकिन रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड हो रहा है। लेकिन इस केस में ये सिर्फ सेकेंडरी से टर्शियरी carbocation बना है और जो कि हाइपर कंजुगेशन से स्टेबलाइज हो रहा है, लेकिन हमेशा रेजोनेंस का effect is more than hyper conjugation. समझ में आ रहा आपको, हाइपर कंजुगेशन से ज्यादा है, इसका मतलब ये रेजोनेंस, ये जो सेकंड ऑप्शन है ये आपका ज्यादा स्टेबल है। अब मैं आपको इसमें इस वजह से क्या है, आंसर तो आपका हो गया डी, क्या हो गया कि जो डी है एट एच जो है, यानी जो C2 का एच है वो ट्रांसफर होगा। अब आपको शिफ्ट करेंगे ये और ये क्यों नहीं हुआ। अब देखिए गाइस, अगर सपोज मैं इसको ऑप्शन को लूं, ये जो सी से ये मिथाइल शिफ्ट होके यहाँ आ गया, ये सपोज यहाँ सी एच थ्री बन गया, तो कुल मिला के क्या हो जाएगा, यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ये हटा दे, पॉजिटिव चार्ज हो गया, ये क्या हो गया? प्राइमरी। सेकेंडरी से प्राइमरी में क्यों आएगा? सिमिलरली ये अगर ये शिफ्ट कर देंगे इधर, यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ये हट जाएगा, सेकेंडरी से प्राइमरी क्यों जाएगा? Right, obviously original structure secondary है ना carbocation, तो इसलिए ये तो वैसे भी नहीं है। अब इन दोनों में आपका डी ऑप्शन हो गया, अभी समझाया आपको।